स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में। तो गाइस जैसे कि हम आप लोग को बताए हैं पार्ट वन पार्ट टू वीडियो में 60 क्वेश्चन हम लोग का कंप्लीट हो चुका है महातांडव सीरीज। तो आज जो है हम लोग का 61 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं महातांडव सीरीज। और आप सभी को मालूम है, पहले से अगर आप लोग वीडियो देख चुके हैं तो आप सभी को मालूम है कि यहाँ से क्वेश्चन आप लोग को सारा क्वेश्चन यहीं से रहेगा भाई। मतलब कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारा हम क्या किए हैं कि इसी में लाए हैं, ठीक है। जितना महातांडव सीरीज है ना सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मतलब कि आप लोग का क्वेश्चन पूछने का चांस बहुत ही ज्यादा है। इतना क्वेश्चन आप लोगों को कर लेना है और आप लोग ऑब्जेक्टिव को फिक्स कर लेना है, ठीक है। तो क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है आप लोग का 61 number, which of the following concept provide facility of using object of one class inside another class. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है ना, जो ऑब्जेक्ट फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है one class in inside the another class, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आप सभी को मालूम है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्पोजिशन बोलते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा आप सभी को मालूम है, सेकेंड हो जाएगा। तो आप लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा वीडियो को लाइक कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देंगे। हम क्या किए थे पिछला वीडियो में बताए थे कि भाई आप लोग क्या करें, थोड़ा सा वीडियो को शेयर कर दे, ठीक है। तो आप लोग शेयर भी किए, ठीक है, बहुत लोग नहीं किए, कंजूस है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि while loop check the condition on. तो वाइल लूप जो है चेक करता है कंडीशन को, तो आप लोग को मालूम है, आप लोग का सेकेंड वीडियो में भी ये क्वेश्चन था, ठीक है। तो वाइल लूप जो चेक करता है वो टॉप में करता है, कहां पे करता है, टॉप में। अगर आप लोग का डू वाइल लूप बोलता है भाई तो आप क्या करते, आप करते बॉटम, ठीक है। और आप लोग ये बता दीजिए कि वाइल लूप जो है हमारा एंट्री कंट्रोल लूप है या फिर एग्जिट कंट्रोल लूप है। तो आप लोग को मालूम है वाइल लूप जो होता है एंट्री कंट्रोल लूप होता है। और अगर आप लोग का डू वाइल बोलता है तो डू वाइल लूप जो होता है क्या होता है, एग्जिट कंट्रोल लूप होता है, ठीक है। और आप लोग को मालूम है वाइल लूप जो है वो क्या करता है, कंडीशन को टॉप में चेक करता है, और जो डू वाइल लूप है वो हमारा क्या करता है, बॉटम में करता है। तो एक क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे फिक्स कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक कीवर्ड दीजिए। तो कीवर्ड क्या होता है भाई, आप लोगों को मालूम है एन आइडेंटिफायर होगा या फिर इन लोअर केस अल्फाबेट होगा या फिर रिजर्व, रिजर्व फॉर इंस्ट्रक्शन ये होगा। तो आप लोग को मालूम है कीवर्ड जो होता है ना, क्या होता है, कीवर्ड जो होता है वो हमारा क्या होता है, इन लोअर केस अल्फाबेट ये भी होता है, और यहाँ पे देखिए रिजर्व फॉर इंस्ट्रक्शन ये भी हमारा होता है। मतलब कि सटीक आंसर कहने का है, मतलब कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सटीक, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर सटीक अगर माना जाए तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, रिजर्व ऑफ इंस्ट्रक्शन। देखिए इसी तरह का जैक में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन देखिए, if class X inherit Y the class खाली जगह ऑफ एक्स। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन भी हमारा क्या है, ये भी क्वेश्चन हमारा रिपीटेड क्वेश्चन, आप लोगों को मालूम है बहुत बार ये क्वेश्चन करवाए है। क्या होगा हमारा, सुपर क्लास होगा। एक्स जो है वो इनहेरिट कर रहा है वाई में, वाई हमारा बन रहा है क्या, सुपर क्लास। इसका right answer option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 65 नंबर, 65 नंबर बोल रहा है एन इनलाइन फंक्शन इज। तो इनलाइन फंक्शन जो होता है हमारा क्या होता है, इनलाइन फंक्शन जो होगा ना वो हमारा सभी होगा। देखिए क्या होगा, प्रीफिक्स विथ कीवर्ड इनलाइन ये भी हमारा होता है, declare the define inside the class ये भी होता है, प्री क्या बोल रहा है, prefix with inline on the header and define outside the class ये भी हमारा होता है। मतलब कि आप लोग का क्या होगा, ऑप्शन नंबर आप लोग का फोर हो जाएगा, डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। सभी लोग को मालूम है ना डी होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ दीज. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए sixty six number, sixty six number बोल रहा है कि कंस्ट्रक्टर इज, तो कंस्ट्रक्टर क्या होता है? आप लोगों को मालूम है कंस्ट्रक्टर क्या होता है, अगर नहीं मालूम तो बताते हैं। कंस्ट्रक्टर जो होता है वो स्पेशल फंक्शन भी होता है, have same of its class name ये भी हमारा होता है, हैव नो रिटर्न टाइप ये भी होता है, बट हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज हो जाएगा। तो कितने लोग, कितने लोग कितने लोग सहमत है इस क्वेश्चन इस आंसर से? बहुत लोग होंगे, मतलब कि आप सभी लोग हैं, ठीक है ना, मतलब कि आंसर सही है भाई, ऐसा नहीं है, बस आप लोग कंफ्यूज कर रहे थे, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी सेवन नंबर, इन प्रोटेक्टेड। देखिए भाई क्या दिया है, इन प्रोटेक्टेड दिया है, तो इन प्रोटेक्ट इतना ही पढ़ना है भाई, इतना पढ़ने का जरूरत नहीं है। इसका राइट आंसर क्या होगा, प्रोटेक्टेड होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग को मालूम है क्या होगा, थर्ड होगा, प्रोटेक्टेड होगा। मालूम है कि नहीं, बिल्कुल मालूम है। इसका राइट आंसर क्या होगा, प्रोटेक्टेड होगा। अगर आप लोग सेकेंड वाला वीडियो देखे हैं तो आप सभी को मालूम है इसका फंडा क्या होता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, header of file have the file extension. तो हेडर ऑफ फाइल को हम लोग पहचानते हैं, किससे पहचानते हैं? तो पहले आप लोग ये बता दीजिए कि हेडर फाइल हमारा क्या होता है, हेडर फाइल क्या होता है, कहाँ पे होता है, ये हमारा, हमको पहले ये बताइए। हेडर फाइल क्या होता है, हम लोग का ये हमारा टॉप में होता है। क्या होता है, हेडर फाइल टॉप में होता है। और हेडर फाइल हमारा क्या है, कंटेनर है। क्या है हमारा कंटेनर है। इसको हम लोग पहचानते कैसे हैं, डॉट एच से पहचानते हैं, मतलब कि ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन, ए टोकन इज, तो टोकन हमारा क्या होता है भाई, स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल यूनिट होता है। क्या होता है, smallest individual unit in या प्रोग्राम होता है। इसका right answer option number third हो जाएगा, मतलब कि आप सभी लोग क्या कर रहे हैं, सही आंसर दे रहे हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा, थर्ड हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the condition on while loop is checking. तो देखिए अब यहाँ पे क्या बोल दिया कि डू वाइल, वाइल लूप है ना, वाइल लूप बोला है, तो वाइल लूप आप लोग का जो कंडीशन को चेक करता है, आप सभी को मालूम है कि ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट कर रहा है कि नहीं, चार बार क्वेश्चन पूछ लिया भाई, ठीक है, तीन से चार बार क्वेश्चन पूछ लिया, रिपीट कर चुका है, मतलब कि इसका राइट आंसर आप सभी को आधा है, टॉप होगा। तो ये कितना इंपॉर्टेंट है, तो वाइल लूप बहुत बार आ रहा है, तो डू वाइल लूप को छोड़ना नहीं है, डू वाइल लूप को भी करना है। डू वाइल लूप क्या होगा, बॉटम होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, डिस्ट्रक्टर इज, ये डिस्ट्रक्टर क्या होता है, आप सभी को मालूम है, ये क्वेश्चन भी हम करवाए हैं। डिस्ट्रक्टर क्या होता है, मेंबर फंक्शन। क्या होता है, destructor is a member function. क्या होता है, destructor is a member function. तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि डिस्ट्रक्टर को हम लोग पहचानते कैसे हैं, कौन सा हमारा सिंबल होता है, एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बेस क्लास। बेस क्लास हमारा क्या होता है, बेस क्लास को हम लोग नॉर्मल क्लास बोलते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉर्मल क्लास। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, इन इन प्राइवेट इनहेरिटेड, क्या बोला, protected the member of the base class will be treated in derive class. तो आप लोग क्या बताएँगे, सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का राइट आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पे प्राइवेट, हम आप लोग को क्या बताए थे, एक ट्रिक बताए थे, है कि नहीं, तो एक ट्रिक बताए थे ना, उसी से आप लोग का ये बनेगा, क्योंकि इन प्राइवेट, देखिए इन प्राइवेट दिया हुआ है, तो इन प्राइवेट का मतलब क्या होता है, हमारा रिजल्ट भी क्या होगा, प्राइवेट होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? थर्ड हो जाएगा। तो देखिए हम जितना फास्ट आप लोग को पढ़ा रहे हैं, हम क्यों पढ़ा रहे हैं इतना फास्ट? ताकि आपका टाइम बचे। तो आपका टाइम बच मतलब हम बचा रहे हैं तो आप कितना अपने टाइम को बचा पा रहे हैं ये अपने आप से आप लोग पूछिए, ठीक है। क्योंकि टाइम बहुत कम है और आप लोग को पढ़ना बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग थोड़ा सा क्या करेंगे, टाइम को, रूटीन को मैनेज करेंगे और पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान देंगे। रील जो स्क्रॉल करते हैं ना, बहुत लोगों का बहुत लोगों का मतलब कि रील्स वाला बीमारी हो गया, तो आप लोग शॉर्ट रील्स से थोड़ा सा दूर हो जाएं और अपने पढ़ाई की ओर अभी आप क्या करें, थोड़ा सा मतलब पढ़ाई में ज़्यादा आप लोग फोकस करेंगे, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा कॉपी का नोट्स जो होता है उसको स्क्रॉल डाउन कीजिए, ठीक है। रील्स को स्क्रॉल डाउन करने से कोई फायदा नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि मेन फंक्शन इज एन। तो मेन फंक्शन आप लोग का रिपीटेड क्वेश्चन है, क्या होता है? फंक्शन होता है, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन का चिन्ह दिया हुआ है भाई, तो आप लोग इस तरह भी याद कर सकते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा? थर्ड होगा। अगला देखिए keyword is, keyword is, keyword, keyword, keyword क्या होता है? कीवर्ड हमारा हम, हम सभी को मालूम है। देखिए ये भी क्वेश्चन हमारा क्या है, रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब कि इसका राइट आंसर आप लोगों को मालूम है रिजर्व ऑफ इंस्ट्रक्शन। इसका राइट आंसर क्या होगा? थर्ड हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये सेट ऑफ अर्थमेटिक ऑपरेटर ऑन, तो देखिए अर्थमेटिक पूछा हुआ है, क्या पूछा हुआ? अर्थमेटिक पूछा हुआ है भाई। तो अर्थमेटिक हमारा क्या होता है आप सभी को मालूम है, क्या होता है कि जो प्लस माइनस गुना भागा, ये हमारा क्या होता है, ये हमारा अर्थमेटिक के अंदर आता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अर्थमेटिक का मतलब इसका right answer option number one हो जाएगा। देखिए पांच सिंबल रहता है अर्थमेटिक में, ठीक है, पांच ही सिंबल रहता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अर्थमेटिक ऑपरेटर बोलते हैं, अर्थमेटिकल ऑपरेटर बोलते हैं। क्लियर सभी लोग का हो गया होगा। चलिए डू खाली जगह while loop check the condition. भाई देखिए अब ये क्वेश्चन आ गया, वाइल लूप पूछ रहा था, यहाँ पे क्या पूछ दिया, डू वाइल लूप पूछ दिया। तो आप सभी सहमत है कि नहीं? बॉटम से, बॉटम से सहमत है, बिल्कुल सहमत होंगे भाई, क्योंकि हम बताएं, हम तो गलत बता नहीं सकते। इसका राइट आंसर क्या होगा? बॉटम होगा। जो डू वाइल लूप है ना, कंडीशन को चेक करता है बॉटम से, नीचे से। अगर वाइल लूप रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, टॉप। फिर से हम एक बार रिकैप करवाते हैं कि डू वाइल लूप जो होता है वो हमारा एंट्री कंट्रोल लूप होता है या फिर एग्जिट कंट्रोल लूप। बहुत बार हटा दिया भाई एग्जिट कंट्रोल लूप, ठीक है। और वाइल लूप क्या होता है, entry control loop. While loop जो कंडीशन को चेक करता है टॉप में, और डू वाइल लूप क्या करता है बॉटम में। इतना बार क्वेश्चन करवा दिया है ना, रटने का जरूरत ही नहीं है, आप लोग का दिमाग में पूरा खप गया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर पूछ रहा है, कंस्ट्रक्टर क्या होता है? कंस्ट्रक्टर पूछ रहा है भाई, आप सभी को मालूम है इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ एबव होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन हम एक बार पढ़ चुके हैं। क्या होता है, ये हमारा स्पेशल फंक्शन भी होता है, नो रिटर्न टाइप्स भी होता है, और ये हमारा क्या होता है, same name it's its class, ये भी हमारा होता है। मतलब कि इसका right answer option number D होगा, क्या होगा, ऑल ऑफ दिस. क्लियर. चलिए अगला क्वेश्चन, एन इनलाइन फंक्शन, ये भी क्वेश्चन हमारा क्या है, रिपीटेड है भाई, तो ये इसको भी पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करते। इसका भी राइट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ एबव होगा, ठीक है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए अस्सी नंबर, अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इन प्रोटेक्टेड इनहेरिटेंस, ये पब्लिक, देखिए आप लोगों को फिर से इतना पढ़ने का जरूरत ही नहीं है भाई, इन प्रोटेक्टेड दे दिया है तो आप लोगों को मालूम है इसका राइट आंसर क्या होगा, आप सभी को मालूम है प्रोटेक्टेड होगा, क्योंकि जो हमारा इन में रहता है वही हमारा क्या होता है, रिजल्ट होता है। मतलब कि जो ट्रिक हम दिए हैं ना वो हमारा क्या हो रहा है, सक्सेसफुल रहा है। मतलब कि जो ट्रिक हम दिए हैं वो हमारा क्या होगा, मतलब कि हम लोग का सटीक आंसर में खप रहा है, मतलब कि ट्रिक हमारा क्या है, सही है। इसका राइट आंसर क्या होगा, प्रोटेक्टेड होगा। क्लियर। अब देखिए हम लोग का अगला क्वेश्चन है, हम लोग बढ़ते हैं, क्या बोल रहे हैं, एटी वन, एटी 81 में क्या बोल रहा है, in C plus plus language has been develop by, तो सी प्लस प्लस को कौन डेवलप किया था भाई, बजरने स्ट्रॉस्टप। इसका राइट आंसर क्या होगा, बी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, असाइनमेंट ऑपरेटर पूछ रहा है। देखिए ये क्वेश्चन हम कितना, कितना बार करवाए हैं, बहुत बार करवाए। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है हमारा, असाइन साइन होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, असाइन साइन बोलते हैं। तो इतना क्लियर हो चुका होगा। अब देखिए हम लोग का अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the order of ovulation of the following expression. देखिए ऑर्डर आप लोग को दिया हुआ है, इनमें से आप लोग को छांट करके बताना है क्या होगा राइट आंसर। तो इसको करने के लिए हम जो नोट्स में क-, लिखे हैं वो नोट्स आप लोग को याद है कि नहीं, बिल्कुल याद है, अगर नहीं है तो एक बार हम बताते हैं। पहला काम क्या होता है, ब्रैकेट। पहला क्या होता है हमारा ब्रैकेट होता है, उसके बाद एक्सपोनेंशियल होता है, उसके बाद हमारा क्या होता है, हमारा होता है मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड, उसके बाद हमारा क्या होता है प्लस होता है या फिर माइनस। तो देखिए हमारा सबसे फर्स्ट में क्या है, हमारा सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है डिवाइड, मतलब कि आंसर हमारा डिवाइड आएगा। उसके बाद क्या मल्टीप्लाई, इसका राइट आंसर क्या होगा मल्टीप्लाई। उसके बाद हमारा क्या है माइनस है, उसके बाद प्लस है, जिस तरह का है उसी तरह का हमारा क्या होगा आंसर होगा। मतलब कि आप सभी को मालूम है कहाँ पे दिख रहा है, देखिए देखिए ऑप्शन नंबर थर्ड में दिख रहा है, इसका राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a member function that automatically invoked at, at the time of object declaration is called. तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखिए 84 नंबर, तो इसका राइट आंसर आप लोग डायरेक्ट बता दीजिए। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को मालूम है, कंस्ट्रक्टर, आप लोग याद कर लीजिए। ठीक है, कंस्ट्रक्टर इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए 85 number, C plus plus programming are converted into machine level language. देखिए बच्चा वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है, ये क्लास इलेवेंथ वाला क्वेश्चन है। तो आप लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, आप सभी को मालूम है, अगर नहीं मालूम है तो हमको तो बताना ही होगा, ये क्या होगा कंपाइलर होगा। क्या कर रहा है ये लैंग्वेज को कन्वर्ट कर रहा है भाई, कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है, मशीन लेवल लैंग्वेज में। तो आप सभी को मालूम है क्या करता है, कंपाइलर करता है। क्लियर। अब देखिए हम लोग का वाइल लूप पूछा है, वाइल लूप क्या होता है हम लोग को मालूम है, एंट्री कंट्रोल लूप होता है। वाइल लूप क्या होता है हमारा, एंट्री कंट्रोल लूप होता है। Do while loop क्या होता है, एग्जिट कंट्रोल लूप होता है। मतलब कि हर साल क्वेश्चन मिल रहा है गाइस, तो इस साल भी रहेगा, तो आप सभी लोग इसको ध्यान से देखेंगे। ठीक है, जितने लोग ये mahatandaw सीरीज को इग्नोर कर रहे हैं ना, तो आप लोग को मालूम है, हम पिछला वीडियो में बता चुके हैं कि जितना लोग इग्नोर कर रहे हैं उसका रिजल्ट भी क्या होगा, इग्नोर करने लायक रिजल्ट आएगा, मतलब कि देखने का मन नहीं करेगा ऐसा रिजल्ट आएगा। ठीक है, इसीलिए आप लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा इस बात को ध्यान देंगे, जितना क्वेश्चन अभी आ रहा है सभी लोग देखेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करेंगे ताकि मेरा मोटिवेशन हाई रहे। ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे इस बात को। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है a set of arithmetic operator. तो आप लोग को यहाँ पे अर्थमेटिक वाला बोल रहा है, आप सभी को अभी जस्ट बताएँ क्या होता है, प्लस माइनस गुना भागा होता है, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नंबर ऑफ टपल, टपल का बात कर रहा है, टपल क्या होता है हमारा, टपल क्या होता है आप सभी को मालूम है, बट यहाँ पे number of tuple of relation बोल रहा है, जो हमारा रिलेशन है क्या होता है, रिलेशन का मतलब क्या होता है, टेबल होता है।
तो टेबल में नंबर ऑफ टपल, बहुत सारा टपल को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्डिनलिटी। क्या बोलते हैं, कार्डिनलिटी। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए क्या बोल रहा है, द डुप्लीकेशन ऑफ डेटा। देखिए भाई ये क्वेश्चन आ गया, ठीक है, बहुत देर के बाद आया, ठीक है। The duplication of data is known as क्या होता है, डेटा रिडंडेंसी। इसका राइट आंसर क्या होगा, आप सभी को मालूम है, बच्चा वाला क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, how many types of label the database. अब ये क्वेश्चन आप लोग का क्या है, होमवर्क है, क्या है, हम सारा क्वेश्चन करवा दिए भाई, बट आप लोग का भी क्या करना है, फर्ज बनता है कि आप अपने से आंसर बना करके कमेंट करें। तो लास्ट क्वेश्चन आप लोग का 90 नंबर क्वेश्चन जो है ना, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ये क्वेश्चन हम करवा चुके हैं, तो आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी लोग को कमेंट करके बताना है। जितने लोग वीडियो देख रहे हैं भाई, कमचोर जो होते हैं ना, कमचोर, वो सारा काम नहीं करना। आप सभी लोग थोड़ा सा जितना मैं मेहनत कर रहा हूँ, जितना मैं होमवर्क देता हूँ, ये सब करिए, ठीक है। मतलब थोड़ा सा आप लोग कर लीजिए भाई, आप ही लोग का, आप ही लोग के लिए हम कर रहे हैं, इतना मेहनत जो कर रहे हैं आप ही लोग के लिए कर रहे हैं। अगर आप मुझे नहीं समझ पाइएगा तो मैं आप लोग का कैसे समझूंगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, और आप थोड़ा सा वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक अगर नहीं किए तो लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।